आजकल YouTube पे इस तरह का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, लेकिन आपके दिमाग में एक बात आ रहा होगा कि इस तरह का जो हम वीडियो बनेंगे तो ये चैनल चैनल हमारा मोनिटाइज होगा या नहीं होगा। तो आज की वीडियो में आप लोग का ये कंफ्यूजन दूर करने वाला हूँ। इस तरह का चैनल बहुत ही आसानी तरीके से मोनिटाइज हो जाता है। तो हमारे बाजू में स्क्रीनशॉट में आप देख सकते हो, ये रहा एक बेहतरीन चैनल। इस चैनल के ऊपर में देख सकते हो पॉपुलर वीडियो पे इसका व्यूज देख सकते हो और इसका सब्सक्राइबर देख सकते हो। ओनली इस चैनल को तीन महीना हुआ है स्टार्ट करके, लेकिन आपके दिमाग में यह बात आया होगा कि इस वीडियो को हम इस तरह का वीडियो हम कहाँ से लाएंगे। इस तरह का वीडियो आपको यूट्यूब पे बहुत सारा वीडियो मिल जाता है, लेकिन यूट्यूब से कैसे आप अपने गैलरी में इस वीडियो को लाओगे इसके बारे में हम नहीं बताएंगे, क्योंकि यूट्यूब का कम्युनिटी गाइडलाइन का उल्लंघन है। अगर इस तरह का हम बता देंगे किस तरह से आप अपने गैलरी में इस वीडियो को लाओगे तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ जाएगा हमारे चैनल पे। तो आप अपने हिसाब से किसी भी तरह से इस यूट्यूब पर इस वीडियो को आप अपने गैलरी में सेव कर लेना। उसके बाद इस वीडियो को आता है कि इस वीडियो का एडिटिंग कैसे किया जाता है, तो मेन प्रोसेस यही आता है। तो चलो मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं, हम आप लोग को दिखाते हैं इस पॉडकास्ट वाले वीडियो का एडिटिंग किस तरीके से किया जाता है। और इस पे जो टैग्स देखते हो, टाइटल जो देखते हो, जो सब टाइटल चल रहा है, इस तरह का सब टाइटल और स्टाइलिश फॉन्ट में किस तरीके से लगाया जाता है, तभी ये वीडियो वायरल हो सकता है।
जो जिस इंसान की रोजी रोटी।
और एचडी क्वालिटी में किस तरीके से बनाओगे, सारा प्रोसेस मैं इस वीडियो में आप लोग को दिखाने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ। तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलो मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं, हम आप लोग को दिखाते हैं कि इस तरह का वीडियो का एडिटिंग किस तरीके से किया जाता है, वो भी स्मार्ट तरीके से पांच मिनट के अंदर में आप लोग सीख जाओगे बेहतरीन एडिटिंग करने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, इस चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ऑल पे सेट कर देना। जब भी मैं यूट्यूब से रिलेटेड वीडियो बनाऊं सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। अगर आप लोग भी इस तरह का वीडियो बनाना चाहते हो तो सही वीडियो पे क्लिक किया। आज की वीडियो में बताने वाला हूँ इस तरह का वीडियो आप भी किस तरीके से क्रिएट कर सकते हो। लेकिन आपके दिमाग में चल रहा होगा इस तरह का जो मैं वीडियो बनाऊंगा तो हमारा चैनल मोनिटाइज होगा या नहीं होगा। तो भाई देख सकते हो इस तरह का चैनल बहुत ही आसानी तरीके से मोनिटाइज हो जाता है। देख सकते हो कितना वीडियो डाला है बंदा, पता है आप लोगों को 340 वीडियो डाला है, आठ लाख छब्बीस हज़ार फॉलोवर है इस चैनल पे। देख सकते हो, देख सकते हो कितना वीडियो वायरल हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हो तेईस लाख, इक्कीस लाख, यहाँ पे देख सकते हो इक्कीस हज़ार, अड़सठ हज़ार। देख सकते हो किस तरीके से वीडियो वायरल हो रहा है। मोस्ट पॉपुलर अगर वीडियो में का बात करते हैं यहाँ पे देख सकते हो, तो देख सकते हो, देख सकते हो यहाँ पे 4.9 करोड़, 4.9 करोड़, 3 करोड़, 4 करोड़, देख सकते हो, देख सकते हो। मोस्ट पॉपुलर वीडियो का बात किया जाए तो करोड़ के अलावा करोड़ का करोड़ व्यूज है यहाँ पे। मोस्ट पॉपुलर वीडियो पे करोड़ व्यूज है यहाँ पे।
तो इस तरह का वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको वीडियो किसी तरीके से आप कैसे लेके जाओगे आप अपने गैलरी में, ये चीज़ मुझे नहीं पता, आप खुद से लेके जा सकते हो। उसके बाद क्या करना होगा आपको, जिस एप्लीकेशन से एडिटिंग करोगे, तो मैं काइन मास्टर से एडिटिंग करता हूँ, तो काइन मास्टर में यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे शॉर्ट वीडियो का रेशियो नौ पॉइंट सोलह ले लिए हम। उसके बाद यहाँ पे अगर उस वीडियो को आप गैलरी में ला लिए हो तो यहाँ पे उस वीडियो को ले लेना होगा। उसके बाद इस वीडियो को यहाँ पे हम देख सकते हो, ये वीडियो उनचास पचास मिनट का वीडियो है। तो इस वीडियो को मैं यहाँ पे शुरुआत पे सबसे पहले देखिए, यही मिस्टेक हो गया ना, चलो मैं इसको शॉर्ट वाले क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद इस वीडियो को मैं यहाँ पे पहले एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ये वीडियो हमारा आ गया, यहाँ पे उनचास मिनट का वीडियो है। तो इस वीडियो को यहाँ पे हमें शुरू करना पड़ेगा, यहाँ पे इस वीडियो को हमें शुरू करना पड़ेगा। देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे इस वीडियो को मैं स्टार्टिंग में लेके आ रहा हूँ। पहले पहले इस वीडियो को मैं स्टार्टिंग में लेके आता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो ये वीडियो हमारा स्टार्टिंग आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है कुछ इस तरीके से। हाँ, ये वीडियो हमारा यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद अभी क्या करना है, इसको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस वीडियो को थोड़ा सा यहाँ पे जूम कर देना होगा। जूम करने के बाद जैसे ये बंदा बोल रहा है, बोल रहा है, अभी देखिए ये बोल रहा है ना, देखिए ये बोल रहा है, अभी ये बंदा यहाँ पे बोल रहा है, ठीक है। ये वीडियो लंबा ज़्यादा नहीं बनाना है आपको, 40 से 45 सेकेंड में इसको कट लगाना है। यहाँ पे ट्रिम कर देना है। उसके बाद यहाँ पे, यहाँ पे हर्ष का चेहरा दिखना चाहिए। उसके बाद फिर से इसका सीन आता है, फिर से यहाँ पे क्लिक करना है, फिर से कट करके इस भाई साहब को बीच में यहाँ पे लाना है। उसके बाद फिर से यहाँ पे करना है। उसके बाद देखिए भारती का सीन बीच में आना चाहिए, यहाँ पे क्लिक कर देना है, फिर यहाँ पे कट करना है और भारती को बीच में लाना है। तो कुछ 40 से 45 सेकेंड का आपका वीडियो बनाना है, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना है। उसके बाद ये वीडियो हमारा बन चुका है। देखिए कितना टाइम लगा बनाने में, ये वीडियो हमारा बन चुका है। उसके बाद इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना होगा। एक्सपोर्ट करने के बाद सबसे मेन और इम्पोर्टेंट चीज़ आता है, इस वीडियो का जो टाइटल चलते रहता है वीडियो में, जो टाइटल, जो वाले टाइटल, वो मैं दिखाता हूँ आपको कौन सा टाइटल का मैं बात कर रहा हूँ। वो चीज़ मैं सबसे मेन और इम्पोर्टेंट होता है कि इस तरह के जो वीडियो में टाइटल चलता है, ये टाइटल आप कैसे लगाओगे। तो चलो हमारा वीडियो एक्सपोर्ट होने दो, उसके बाद मैं दिखाता हूँ कि टाइटल कैसे। तो चलो सबसे पहले हमारा वीडियो यहाँ पे एक्सपोर्ट होना चाहिए। एक्सपोर्ट होने के बाद देख सकते हो कितना फास्ट में हो रहा है हमारा वीडियो।
यहाँ पे लाइटिंग थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। उसके बाद होने के बाद हम दिखाते हैं इसका टाइटल कैसे इसमें ऐड किया जाता है। आपको ये बार बार काइनमास्टर में जाके लिखना भी नहीं पड़ेगा, आपको एक बार में उस वीडियो को उसमें ऐड करोगे और आपका सबटाइटल लिख के आ जाएगा। तो देख सकते हो जैसे ये चीज़ कंप्लीट होगा उसके बाद मैं आप लोग को दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए आ चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, कोई भी एक ब्राउज़र सेलेक्ट कर लेना होगा। तो हम यहाँ पे गूगल क्रोम ब्राउज़र का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद सर्च बार में आना होगा आपको। सर्च बार में आने के बाद ये वाले वेबसाइट आपको सर्च कर देना होगा। आपको देखिए ध्यान से देख लीजिए, ये वाले वेबसाइट पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप, आप क्लिक करोगे तो आप अपने जीमेल आईडी से ये वाले वेबसाइट में आपको लॉगिन कर लेना होगा आपको, ठीक है। आप लॉगिन कर लेना होगा आपको अपने जीमेल आईडी से। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने। चलो मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने। तो आपको अपने जीमेल आईडी से इसमें लॉगिन करना होगा। तो जीमेल आईडी से लॉगिन कैसे करोगे वो चीज़ भी मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे थोड़ा सा नेट स्लो, इसके लिए सर्चिंग ले रहे हैं। तो अभी मैं जीमेल ऐड करके इसमें दिखाता हूँ कि जीमेल कैसे ऐड होगा इसमें। तो चलो मैं जीमेल इसमें जीमेल भी ऐड करके आप लोग को दिखाता हूँ कि जीमेल किस तरीके से ऐड होगा इसमें। तो देख सकते हो आ गया। तो अभी इस जीमेल पे आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप जीमेल आईडी पे क्लिक करोगे कोई भी आपको यहाँ से आपका जीमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना होगा। आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करोगे अलाउ पे क्लिक करना होगा तो आपका जीमेल आईडी इसमें सेलेक्ट हो चुका है। तो जीमेल आईडी सेलेक्ट होने यहाँ पे कुछ घाय नहीं करना होगा, यहाँ पे आपको एक से दो मिनट टाइम देना होगा। उसके बाद ये हमारा आ चुका है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट नए प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना होगा। क्रिएट नए प्रोजेक्ट पे जैसे आप क्लिक करोगे कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। इमेज, इमेज पे आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे इमेज पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपका प्रोफाइल आ जाता है। तो जिस वीडियो को आपको सबटाइटल लगाना है, ये वीडियो हमारा यहाँ पे आ चुका है। तो ये वीडियो देख सकते हो हमारा यहाँ वीडियो आ चुका है, छियालीस सेकंड का वीडियो। इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। आपका वीडियो यहाँ पे आ चुका है। तो थोड़ा सा मैं वीडियो को यहाँ पे प्ले करता हूँ, देख सकते हो हमारा वीडियो यहाँ पे आ चुका है।
ने तो बोला था कि अगर।
उसके बाद इस वाले कोने पे यहाँ पे आपको क्लिक कर देना होगा। आपको जैसे यहाँ पे टैग पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे आपको देखिए जो भी भाषा चाहिए, बहुत सारे लैंग्वेज है। इंग्लिश हिंदी वाले पे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे मैं क्लिक कर दिया।
यहाँ पे क्लिक करके आपको सबसे पहले लैंग्वेज यहाँ पे चूज़ करना होगा। चलो मैं यहाँ पे लैंग्वेज चूज़ कर लिया, यहाँ पे टिक लगा के उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पे हम क्लिक कर दिए। यहाँ पे थोड़ा सा सर्चिंग प्रोसेस लेते देखता हूँ कितना सेकंड में देख सकते हो कितना फास्ट में आ चुका है और कितना जल्दी में सबटाइटल लिख रहा है। इस वीडियो का सबटाइटल अभी बन रहा है, इस वीडियो का सबटाइटल लिख रहा है, क्योंकि अगर आप काइन मास्टर से जाओगे सबटाइटल लिखने के लिए तो एक घंटा या दो घंटा लग जाता है एक वीडियो को एडिटिंग करने में। लेकिन इस वीडियो का एडिटिंग देख सकते हो सबटाइटल भी आ जाएगा बेहतरीन तरीके से और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो अभी देख सकते हो जैसे इस वीडियो का जो जो बोल रहे सब सबटाइटल यहाँ पे लिख के आ चुका है। चलो इस वीडियो को मैं प्ले करता हूँ, थोड़ा सा
वो बोलते हैं कि अपन को
थोड़ा सा मैं प्ले किया यहाँ पे, तो देख सकते हो सर्चिंग लेने के बाद यहाँ पे देख सकते हो सबटाइटल यहाँ पे आ गया।
बंद कर देंगे तो अपना झगड़ा हो जाएगा।
उसके बाद आपको क्या करना है, उसी सबटाइटल पे आपको क्लिक करना होगा और इसको थोड़ा सा ऊपर कर देना होगा। ऊपर करने के बाद यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद बहुत सारे फ़ॉन्ट मिल जाता है। जो भी फ़ॉन्ट आपको पसंद आता है यहाँ पे, जो भी फ़ॉन्ट यहाँ पे आपको पसंद आता है वो फ़ॉन्ट आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। तो हमें जो सबसे अच्छा और बेहतरीन फ़ॉन्ट लगता है हमें यहाँ पे ए वाले फ़ॉन्ट मुझे अच्छा लगता है। उसके बाद ये फ़ॉन्ट यहाँ पे आ चुका है। इस फ़ॉन्ट का अभी वाइट है तो इसका कलर चेंज करने के लिए चलो हम इस पर क्लिक कर दिए। उसके बाद ये कलर वाले पे हम क्लिक किए। उसके बाद उसके बाद यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये वाले कलर हमें अच्छा लग रहा है, इसको थोड़ा बढ़ा भी सकते हो आप। अभी इसको हम प्लाई करते हैं। चलो इसको हम प्लाई किए तो हमारा जैसे वो बोल रहे तो हमारा सबटाइटल भी यहाँ पे चल रहा है कितना बेहतरीन तरीके से।
मेरे पापा मतलब ईशा के पापा बोलते कि अरे अपन को बंद कर देंगे तो अपना झगड़ा हो जाएगा।
अभी क्या करना है, यहाँ पे तीर का निशान दिख रहा है एक्सपोर्ट का, एक्सपोर्ट पे आपको क्लिक कर देना होगा। आपको यहाँ पे रेशियो आ जाता है एक हज़ार अस्सी एच डी वाले रेशियो पे आपको क्लिक कर देना होगा आपको। तो आपका वीडियो यहाँ पे एक्सपोर्ट हो रहा है। आपका वीडियो जैसे यहाँ पे पूरा डाउनलोड हो जाएगा, यहाँ पे एक्सपोर्ट हो जाएगा आपका वीडियो फाइनली यहाँ पे देख सकते हो सबटाइटल चल रहा है, जो बोल रहे हैं वही सबटाइटल चल रहा है। तो इस तरीके से इस तरह का वीडियो आप भी आसानी तरीके से बना सकते हो। स्क्रॉल विद पवन के जैसे देख सकते हो, स्क्रॉल विद पवन के जैसे देख सकते हो। इस तरह का चैनल बना के आप भी अपने चैनल को दो से तीन महीने के अंदर में आप अपने चैनल को ग्रो कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि हमारा वीडियो इस तरह का एच डी क्वालिटी में हमारा वीडियो कैसे बने, अगर इस तरह का एच डी क्वालिटी में हमारा शॉर्ट वीडियो कैसे बने, तो इसके ऊपर अगर आप कमेंट करते हो तो हंड्रेड परसेंट ये तरीका मैं बताने वाला हूँ कि इस तरह का एच डी क्वालिटी में आप अपने शॉर्ट वीडियो को किस तरीके से बना सकते हो, वो भी पाँच मिनट के अंदर में।
मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली।
अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, इस चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ऑल पे सेट कर देना। जब भी मैं यूट्यूब से रिलेटेड वीडियो बनाऊं सबसे पहले आप लोग को नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। बहुत सारे भाई इस तरह का जो यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं और सोचते हैं कि इस तरह का चैनल मैं भी बनाऊंगा, मैं भी इस तरह का वीडियो बनाऊंगा, लेकिन उसको सब टाइटल लिखना नहीं आता है। तो आसान हो चुका है सब टाइटल लिखना, शॉर्ट वीडियो का सब टाइटल लिखना। उम्मीद है आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना और वीडियो में कमेंट ज़रूर करना है वीडियो कौन सा पार्ट अच्छा लगा और एचडी क्वालिटी में इस वीडियो का क्वालिटी और भी किस तरीके से बढ़ा सकते हो। अगर इस बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you भाई लोग।